जो बड़ी खबर है वो patanjali से जुड़ी हुई है। patanjali ऐड मामला जो supreme court में ऑलरेडी है और आज इस मामले पर सुनवाई का दिन है। भ्रामक विज्ञापन के मामले में supreme court में सुनवाई होनी है। पिछली तारीख पर कोर्ट ने कड़ी फटकार लगाई थी। ये कहा था गुमराह करने वाले जो दवा के विज्ञापन हैं वो तुरंत रोके जाने चाहिए। आईएमए की तरफ से patanjali के खिलाफ ये याचिका दाखिल की गई है और इस याचिका को लेकर supreme court अब आगे रुख तय करेगा कि किस तरीके से patanjali की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। जो दवा के विज्ञापन है उसमें ये बता देना कि आपकी जो बीमारी है वो जड़ से खत्म हो जाएगी, patanjali के प्रोडक्ट इस तरीके के हैं, ये जो भ्रामक विज्ञापन है यानी कि जो गलत जानकारी के साथ प्रसारित होने वाले विज्ञापन है उनको लेकर supreme court ने ये कड़ी फटकार लगाई थी और आज इस मामले पर सुनवाई का दिन।
लोग कहते हैं आयुर्वेद का भविष्य क्या है? आयुर्वेद का वर्तमान और भविष्य तुम्हारे सामने स्वामी रामदेव खड़ा हुआ है। और मैंने ठान रखा, जैसे हमने एमएनसी का शीर्षासन कराया है, एलोपैथी को भी धरती में इतना गहरा गाड़ेंगे कि बहुत दिनों तक इसको सांस ना आए। इमरजेंसी ट्रीटमेंट के लिए लाइफ सेविंग ड्रग्स के रूप में थोड़ा बहुत किसी को प्रयोग करना हो, दो चार यहाँ भी एलोपैथी के कोई डॉक्टर बैठे हो तो नाराज मत होना, आप भी हमारे पाले में आ जाना, हमारा दिल बहुत बड़ा है। बाकी एलोपैथी में सर्दी जुकाम से लेकर के कफ कोल्ड से लेकर के भी कोई थोड़ा सा नए नए नाम रख दे, H3N2, अरे तो H3N2 तो है तेरे पास, दवा क्या है बावड़ी ये बता। इनके पास में कोई दवाई नहीं है, न सर्दी की, न जुकाम की, न बुखार की। कोरोना बीत गया, अब तक दवा नहीं बना पाए, उसकी भी पहली दवाई हमने बनाई। इनके पास में बीपी की कोई दवाई नहीं, इनके पास शुगर की कोई दवाई नहीं। ये शुगर को क्या करते हैं, या तो अंदर आर्टिफिशियल वो इंसुलिन डाल देंगे, या जो है वो शुगर की ऐसी दवाई देंगे जो ब्लड में शुगर है उसको किडनी से ज्यादा पास आउट कराते, शुगर तो ठीक होती नहीं, किडनी का और बच्चा बैठा देते। ना शुगर की दवा, ना बीपी की दवा, ना कोलेस्ट्रॉल की दवा। जो कोलेस्ट्रॉल के लिए दवाई लेते पूरे lipid profile, liver profile, kidney profile, blood profile को गड़बड़ कर देते, आदमी की लाइफ प्रोफाइल गड़बड़ घूमता रहे। ये तो फाइजर कंपनी जो दुनिया की सबसे बड़ी है, वो उसके भी आप दवाई लेकर के देखो, उस पर लिखा हुआ है इससे तुम्हें फैटी लीवर हो सकता है। 25% लोगों को फैटी लीवर हुआ तो एलोपैथी ने किया है। आज लोगों की किडनी फेल है तो आयुर्वेद की भस्मों से नहीं कि हमने सारा रिसर्च करके दिखा दिया है, वो एलोपैथी की दवाइयों से नहीं। इसलिए ये सारा जो कुचक्कर चल रहा है, मैं किसी पैथी के विरोध में नहीं हूं, मैं तो सबके प्रति सिंपैथी रखता हूं।
एक बार फिर से आशीष सिन्हा का रुख कर लेते हैं, चूंकि supreme court में आज ये अहम मामला भी है जिस पर supreme court सुनवाई करने वाला है और कड़ी फटकार पिछले सुनवाई में patanjali को लगाई थी। ऐसे में आशीष, चूंकि रामदेव का बयान अभी हमने सुना, baba ramdev के वो बयान जिसमें बड़बोलेपन में वो आयुर्वेद को सबसे ऊपर रख रहे हैं और कह रहे हैं एलोपैथी को तो जमीन में गाड़ देंगे, एलोपैथी को खत्म कर देंगे। आयुर्वेद के फायदे हैं ये हम सब जानते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि एलोपैथी को आप सिरे से नकार देंगे। ऐसे में आज सुप्रीम कोर्ट में क्या रुख रह सकता है? पिछली सुनवाई में तो कड़ी फटकार लगी थी, और किस समय ये सुनवाई?
देखिए, आज इसकी भी सुनवाई सुबह 10:30 बजे है। जस्टिस बेला त्रिवेदी की अध्यक्षता वाली जो पीठ है उस पर सुप्रीम कोर्ट उस मामले में आयुर्वेद मामले में सुनवाई करेगा। सबसे अहम है कि 3 रिस्पॉन्स जो है वो सुप्रीम कोर्ट में दाखिल किए जाने हैं। पहला रिस्पॉन्स आएगा बालकृष्ण की तरफ से, क्योंकि वो patanjali में डायरेक्टर हैं। दूसरा patanjali कंपनी की तरफ से आएगा। इन दोनों को ही जवाब भ्रामक विज्ञापनों को लेकर देना है, जिसमें उन्होंने दवाइयों को लेकर भ्रामक दावे किए थे। तीसरा जो जवाब है वो आयुष मंत्रालय की तरफ से दाखिल करना है, जिसमें आयुष मंत्रालय को ये बताना है कि जो patanjali के खिलाफ जो अलग अलग शिकायतें दाखिल की गई थी, उन शिकायतों पर कार्रवाई के लिए आयुष मंत्रालय ने क्या कुछ कहा है, किया है अभी तक। तो ये 3 अलग अलग जवाब सुप्रीम कोर्ट में दाखिल होंगे। चौथी अहम बात कि सुप्रीम कोर्ट ने पिछली सुनवाई में patanjali को यह साफ निर्देश दिया था कि कोई भी दवा संबंधी जो विज्ञापन है वो ना रिलीज करे। तो मुझे लगता है कि patanjali की तरफ से उस रोक को हटाने को लेकर मांग होगी। लेकिन एक दिलचस्प बात मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि baba ramdev की अभी हम बयान सुनवा रहे थे, लेकिन patanjali में baba ramdev कहीं भी नहीं है, यानी किसी भी तरह का स्टेक patanjali में baba ramdev का है ही नहीं। baba ramdev केवल एक पोस्टर बॉय है, उससे ज्यादा कुछ नहीं है। क्योंकि जब पिछली बार मामले की सुनवाई शुरू हुई थी तब ये सुप्रीम कोर्ट ने पूछा था कि डायरेक्टर कौन है, तो डायरेक्टर बालकृष्ण है, कंपनी है, लेकिन baba ramdev कहीं नहीं है। तो अब देखना यह होगा कि जो आज बालकृष्ण की तरफ से, patanjali की तरफ से और आयुष मंत्रालय की तरफ से जो जवाब दाखिल किया जाता है, उस जवाब में क्या कुछ कहा जाता है और क्या सुप्रीम कोर्ट इन जवाबों से संतुष्ट होता है या नहीं। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने साफ कहा है कि जो भ्रामक विज्ञापन फैलाए जा रहे हैं इस पर रोक लगनी चाहिए। तो दिलचस्प होगी सुनवाई जब सुबह 10:30 बजे शुरू होगी।
जिस तरीके से पिछली बार सुनवाई में कड़ी फटकार लगी थी और आज तक का वक्त दिया था, आशीष, अब patanjali को करना क्या होगा? बालकृष्ण को क्या स्टेप इस पर लेना होगा? जो भ्रामक विज्ञापन है, यानी कि जो भ्रम फैलाने वाले एड्स हैं, उन्हें तुरंत रोकने की बात कही गई थी, या फिर आगे कुछ और भी एक्शन हो सकता है?
नहीं, देखिए, बाबा राम, माफ करिएगा, ये इनको बालकृष्ण को सुप्रीम कोर्ट में ये बताना होगा कि इसमें कोर्ट की अवमानना के तहत उन पर मुकदमा क्यों ना चलाया जाए।
बालकृष्ण।
दरअसल पिछले साल सुप्रीम कोर्ट का एक आदेश था जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि आप भ्रामक विज्ञापन ना फैलाएं। 22 नवंबर का सुप्रीम कोर्ट का यह आदेश था। लेकिन उसके बाद 4 दिसंबर 2023 को एक patanjali की तरफ से दवा के विज्ञापन को लेकर ऐड दिया जाता है, वो भ्रामक होता है। और पिछली सुनवाई में जब मामले की सुनवाई शुरू हुई थी तो सुप्रीम कोर्ट के जज जो थे वो ऐड की कॉपी लेकर अदालत में आए और उन्होंने उसी समय फटकार लगाना शुरू कर दिया कि हमने जब आदेश दिया तो उसके बाद आपकी हिमाकत कैसे हुई कि आपने भ्रामक जो है वो विज्ञापन फैलाने की, बयान देने की कोशिश की। क्योंकि आपको ये भी ध्यान में होगा कि जब सुप्रीम कोर्ट का आदेश आया था उसके ठीक अगले ही दिन patanjali की तरफ से एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, जिसमें बड़े बड़े दावे किए गए और पूरे मामले को आयुर्वेद बनाम एलोपैथी बनाने की कोशिश की गई थी। supreme court को यही बात नागवार गुजरी थी। अब supreme court को यह तय करना है कि क्या बालकृष्ण के खिलाफ, patanjali के खिलाफ कोर्ट की अवमानना के तहत मुकदमा चलाया जाए या नहीं, पहली बात। और दूसरी, आयुष मंत्रालय ने patanjali को लेकर क्या कुछ कार्रवाई की है, क्योंकि पिछली बार कोर्ट ने आयुष मंत्रालय को भी फटकार लगाई थी और कहा था कि इतनी सारी शिकायतें हैं लेकिन आपकी तरफ से कोई कार्रवाई नहीं हुई। तब आयुष मंत्रालय ने कहा कि हमने जो राज्य में आयुष मंत्रालय है उनको ये शिकायतें दे दी हैं। तब supreme court ने यह कहा कि अगर आपसे ये सारा मामला नहीं निपटता तो हम राज्य सरकारों को इसमें पार्टी बना लेते हैं। तब केंद्र सरकार की तरफ से भरोसा दिया गया कि नहीं, हम इसका एक डिटेल जो हलफनामा है वो supreme court में दाखिल करेंगे। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं कि आज जो सुनवाई है वो बेहद अहम है। 3 हलफनामे अलग अलग फाइल होंगे, बालकृष्ण की तरफ से, patanjali की तरफ से, जिसमें उनको बताना है कि कोर्ट की अवमानना का मुकदमा उन पर क्यों ना चलाया जाए, और तीसरा आयुष मंत्रालय की तरफ से कि इस पूरे मामले में उनकी तरफ से क्या कुछ कार्रवाई की।
ठीक है आशीष, नजर आप बनाए रखिएगा। सुबह 10:30 बजे दोनों ही इंपॉर्टेंट केस हैं जिनकी सुनवाई होगी, नजर आप बनाए रखिएगा।